Hello friends, welcome to my YouTube channel. जैसा कि आप सभी लोग डिमांड कर रहे थे काफ़ी टाइम से कि मैं अपनी journey as a bank PO आप सभी के साथ शेयर करूँ, तो आज मैं आप सभी के सामने अपनी bank po की जर्नी शेयर करना चाहती हूँ। तो शुरुआत करते हैं मेरे इंट्रोडक्शन से। मेरा नाम paridhi jain है और मैं एक Public Sector Bank में स्केल वन ऑफिसर पोस्टेड हूँ। मैंने अपनी स्कूलिंग kendriya vidyalaya धार से की। धार मध्य प्रदेश का एक छोटा सा शहर है। मैंने क्लास फर्स्ट टू ट्वेल्थ की पढ़ाई वहीं से की थी। बचपन में आप जैसे कि हर किसी के साथ होता है कि बचपन में हम कुछ और बनना चाहते हैं लेकिन फिर कुछ और ही बन जाते हैं, तो वैसा ही मेरे साथ हुआ। क्लास एट तक मुझे बायो बहुत पसंद था और हमेशा मैं यही सोचती थी कि मैं बड़ी होकर डॉक्टर बनूँगी। लेकिन जैसे जैसे क्लास नाइन्थ टेंथ के बाद फिर मुझे लगा कि नहीं, मुझे आई I T J E की प्रिपरेशन करने कोटा जाना है, लेकिन उस टाइम पे मेरे पेरेंट्स ने मुझे बाहर नहीं भेजा और फिर मैं इलेवन ट्वेल्थ kendriya vidyalaya धार से ही मैंने स्कूलिंग की। और जैसा कि मैंने कोई प्रिपरेशन नहीं की थी तो मैंने एम पी पी ई टी की एग्ज़ाम दी और इंदौर का एक नॉर्मल प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज मुझे मिला और वहाँ से मैंने कंप्यूटर साइंस में इंजीनियरिंग की। जब मैंने क्लास ट्वेल्थ कंप्लीट किया तो फिर मैंने सोचा कि मुझे किसी government exam की तैयारी करनी चाहिए और मैंने सोचा कि मैं इंजीनियरिंग के साथ साथ एम पी पी एस सी की प्रिपरेशन करती हूँ। लेकिन इंजीनियरिंग, आपको पता है कि इंजीनियरिंग के साथ साथ हम किसी स्टेट पी एस सी की प्रिपरेशन नहीं कर पाते क्योंकि बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है मैनेज करना। तो first year, second year, third year होते होते फिर मेरा माइंड फिर से चेंज हो गया और मैंने सोचा कि नहीं, मुझे कोडिंग में भी इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, तो मैंने कैट की एक अच्छी कोचिंग क्लास ज्वाइन कर ली। मैं एक से डेढ़ साल कैट की कोचिंग मैंने की और उसके बाद फिर मैंने कैट की एग्ज़ाम दी, सी मैट, स्नैप, एन मैट, मैंने काफ़ी सारी M B A entrance exams दी। कैट में तो मेरा स्कोर इतना अच्छा नहीं आ पाया, लेकिन बाकी एग्ज़ाम्स में मेरा एक डिसेंट स्कोर था और मैंने सोचा कि ठीक है, मैं एम बी ए अब करूँगी। लेकिन उसके बाद फिर मुझे लगा कि मुझे प्लेसमेंट्स में भी बैठना चाहिए क्योंकि अगर मेरा अच्छा कॉलेज में सिलेक्शन नहीं हुआ तो मेरे पास कोई सेकंड ऑप्शन हो। तो इसी के लिए मैंने कंपनी, मैं ऑलमोस्ट टेन टू फिफ्टीन कंपनीज में बैठी हूँ क्योंकि हमेशा मेरे साथ ऐसा होता था कि मेरा फर्स्ट राउंड क्लियर होता था तो सेकंड नहीं होता था, फर्स्ट और सेकंड होता था तो इंटरव्यू क्लियर नहीं होता था, कई बार तीन राउंड्स क्लियर हो जाते थे फिर इंटरव्यू क्लियर नहीं होता था। ऐसे प्लेसमेंट के टाइम पे मैंने फिफ्टीन अराउंड इंटरव्यूज़ दिए हैं एंड एट लास्ट मेरा थ्री कंपनीज में प्लेसमेंट हो गया। तो उस वक्त मुझे ऐसा लगा कि मैं बहुत कंफ्यूज्ड हो गई कि मैं क्या करूँ, मैं एम बी ए करूँ या फिर मैं कंपनी में ज्वाइन कर लूँ।
सी मैट सी मैट में मेरा 96 परसेंटाइल अराउंड कुछ था तो उसके बेसिस पे मुझे एक अच्छा कॉलेज मिल रहा था, लेकिन उसकी फ़ीस इतनी ज़्यादा थी कि मैंने ऐसा उस वक्त मेरे दिमाग में ये आया कि अगर मैं बैंकिंग एंड फाइनेंस में एमबीए करती हूँ, इतना ज़्यादा कॉलेज की फ़ीस पे करके and then at the end मुझे किसी प्राइवेट bank में ही जॉब मिलेगी। तो मैंने सोचा कि इससे बेटर तो ये है कि मैं bank po की एग्ज़ाम क्रैक कर लूँ अगर तो बिना किसी एमबीए के कॉलेज में फ़ीस दे के भी मेरा अच्छी जॉब हो, मेरी अच्छी जॉब हो जाएगी और वो भी Public Sector Bank में। तो ये मेरे दिमाग में आया और ये सोच के मैंने एक इंदौर में ही एक आईटी कंपनी ज्वाइन कर ली। और आईटी कंपनी ज्वाइन करते साथ साथ मैंने एक बैंकिंग की कोचिंग क्लास ज्वाइन कर ली। तो मैं मॉर्निंग में सिक्स टू सेवन bank की कोचिंग जाती थी एंड then मैं ऑफिस जाती थी। डेली मेरा यही शेड्यूल था। और उसके बाद मैंने सबसे फर्स्ट एग्ज़ाम दी bank of Baroda manipal PO। और ज़्यादा मेरी प्रिपरेशन नहीं थी, मैंने थ्री मंथ्स की कोचिंग की थी और वो भी इतना अच्छे से नहीं हो पाई थी क्योंकि मैं साथ में जॉब भी करती थी। तो वो एग्ज़ाम मेरी निकल गई। न, मुझे खुद भी नहीं पता कि वो कैसे निकल गई, लेकिन bank of Baroda PO की एग्ज़ाम मेरी निकली और तब मुझे लगा कि यार मैंने तो कुछ पढ़ाई ही नहीं की है और अभी मेरी एग्ज़ाम निकल रही है, तो अगर मैं अच्छे से पढ़ाई करूँगी तो शायद मैं ईज़िली एग्ज़ाम क्रैक कर दूँ। तो ये सोच के मैंने सोचा कि मुझे अभी अपनी जॉब से ब्रेक ले लेना चाहिए, तो मैंने वहाँ पर अपनी जॉब छोड़ दी और मैंने पूरा कंसंट्रेशन अपना इसी एग्ज़ाम पे दिया। उस वक्त माइंड में मेरा फिर से वही चीज़ आ रही थी जो मैं क्लास ट्वेल्थ के बाद सोचती थी कि अब जब मैंने जॉब ही छोड़ दी है तो मैं एम पी पी एस सी की तैयारी भी कर सकती हूँ। मैंने कई कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाकर बात भी की, लेकिन फिर उसके बाद मुझे लगा कि नहीं, ये शायद मुझसे नहीं हो पाएगा। और अगर आपके पास कोई जॉब नहीं होती है तो फिर आपके माइंड में एक प्रेशर आ जाता है कि नहीं, अब मुझे कुछ टाइम में एक एग्ज़ाम क्रैक करनी है ताकि मेरी जॉब लग जाए। और मुझे लगता था कि U P S C and state P S C is not my cup of tea, क्योंकि मुझे अपनी क्षमता या कैपेबिलिटी पता है। ऐसा नहीं है कि मैं वो क्रैक नहीं कर पाती या उसके लिए मैंने कोशिश ही नहीं की, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपके पास कोई छोटी जॉब हो जिसके बाद आपके पास एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ, अब आप कोई बड़ी एग्ज़ाम भी क्रैक कर सकते हैं। तो मुझे ऐसा लगता था कि अगर मैंने उसकी प्रिपरेशन की और उसके बाद मेरा नहीं हुआ एक साल दो साल, तो फिर आपके आपको ऐसा लगता है कि अब आपके हाथ में कुछ भी नहीं रहा। इसीलिए मैंने bank PO exam की तैयारी की, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि हर स्टूडेंट को अपनी कैपेबिलिटी पता होनी चाहिए कि वो कहाँ तक कर सकता है।
अगर आपको पता होगा कि आप कितना कर सकते हो, आप कितनी मेहनत कर सकते हो, आप कितना हार्डवर्क करके कोई एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हो, तो वो एक ईजी तरीका होता है किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने का कि आपको पता होना चाहिए कि आपको किस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करनी है। तो bank of baroda का इंटरव्यू उसके बाद आया, मैंने bank of baroda का इंटरव्यू दिया, मेरा इंटरव्यू बहुत अच्छा गया था। उसके बाद फिर धीरे धीरे bank की और एग्ज़ाम्स आती गई। ये 2017 की बात है, 2017 में अप्रैल में sbi po आया था, तो मैंने sbi po का फॉर्म भरा और sbi po का प्री मैंने क्लियर कर दिया। तो मेरा bank of baroda निकल गया था, sbi po pre निकल गया था। तो मुझे लगा कि मैंने तो कुछ पढ़ा नहीं है, फिर भी मेरी एग्ज़ाम्स निकल रही है, तो फिर तो मतलब ये इतना डिफ़िकल्ट नहीं। उस टाइम मुझे ये नहीं पता था कि मैंने एमबीए की कोचिंग की है तो शायद इसलिए मेरा बेसिक इतना स्ट्रॉन्ग हो गया है कि मैं bank की एग्ज़ाम इजीली निकाल पा रही हूँ। ये सारी चीज़ें मुझे बाद में रियलाइज़ हुई। लेकिन जब bank of baroda का रिज़ल्ट आया तो फाइनल सिलेक्शन मेरा नहीं हुआ था और उसमें जब मार्क्स आए तो 95 कट ऑफ था और 95.15 मेरे मार्क्स थे। तो मुझे समझ आ गया कि अगर आप इतना बाउंड्री पे निकलते हो तो आपका सिलेक्शन कभी नहीं हो सकता। तो इसीलिए फिर मैंने sbi po mains के लिए बहुत अच्छे से तैयारी की, लेकिन sbi po mains बहुत डिफ़िकल्ट होता है, ये आप सभी को पता होगा, और उस टाइम मेरी इतनी प्रिपरेशन भी नहीं थी, तो sbi po mains में मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। फिर सितंबर से हमारा ibps start हो जाता है, तो ibps rrb का एग्ज़ाम हुआ। ibps rrb PO, ibps rrb clerk, ये दोनों मैंने दिया। आ, अब बिलीव नहीं करेंगे कि मेरा sbi po का प्री क्लियर हुआ था, लेकिन मेरा ibps rrb का क्लर्क क्लियर नहीं हुआ। उसके बाद rrb PO मेरा क्लियर हुआ। उसके बाद मैंने मेंस की बहुत मेहनत की, बहुत प्रिपरेशन की, लेकिन मेंस एग्ज़ाम में मैंने इतनी सिली मिस्टेक कर दी कि वो एग्ज़ाम दे के मुझे पता था कि ये एग्ज़ाम मेंस मेरा नहीं क्लियर होगा। उसके बाद फिर आया ibps po का क्लरिकल, then उसके बाद मैंने क्लर्क और पीओ दोनों दिया और ibps po का प्री मेरा क्लियर हुआ, मेंस मेरा क्लियर हुआ। और उसके बाद मैंने इंटरव्यू जब पीओ का दिया और मेरा इंटरव्यू काफ़ी अच्छा हुआ था, लेकिन जब रिज़ल्ट आया फर्स्ट अप्रैल 2018 को, तो ibps po में मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ था, क्योंकि वहाँ पर भी मेरे इंटरव्यू और एग्ज़ाम में कम मार्क्स रह गए थे। इंटरव्यू में थोड़े कम थे, एग्ज़ाम में तो एक डिसेंट स्कोर था, लेकिन ibps clerk में मेरा सिलेक्शन हो गया और वहाँ पे मुझे canara bank मिला।
लेकिन उस वक्त मुझे ऐसा लगा कि नहीं, मैंने पीओ की प्रिपरेशन स्टार्ट की है तो मुझे पीओ की ही जॉब चाहिए, मुझे क्लरिकल ज्वाइन नहीं करना है। उस वक्त मेरे माइंड में यही था। लेकिन जब आपको पता है कि आपके हाथ में कुछ भी नहीं होता है तो आप कोई आई हुई अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं कर सकते। तो बट मैंने यही सोचा कि नहीं, मैं पीओ की एग्ज़ाम दूंगी, मैं क्लर्क में सेटिस्फाई नहीं हो सकती हूँ, क्योंकि मैंने, मैं हमेशा से चाहती थी कि मेरी एक अच्छे स्केल वन ऑफिसर की जॉब हो। तो उसके बाद फिर सिंडिकेट bank PO और canara bank PO का manipal का एग्ज़ाम आया। तो उस वक्त मैं bank of baroda दे चुकी थी, मुझे पता था उसका पैटर्न कैसा होता है। मैंने दोनों फॉर्म फिल किए और दोनों एग्ज़ाम इतना डिफ़िकल्ट नहीं आया था, ईजी आया था और मेरा दोनों का मेंस निकला। मैंने दोनों के इंटरव्यू दिए, दोनों इंटरव्यू भी मेरे सिंडिकेट bank का इंटरव्यू मेरा काफ़ी अच्छा हुआ था और canara bank का मेरा इतना अच्छा नहीं हुआ था। उसके बाद जब रिज़ल्ट आया, सबसे पहले सिंडिकेट bank का रिज़ल्ट आया था और सिंडिकेट bank में मेरा एग्ज़ाम क्लियर हो गया। एंड then मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं ज्वाइन कर लूँगी सिंडिकेट bank PO. मैं काफ़ी कंफ्यूज्ड थी उस टाइम। जब आपका किसी ऐसी दो एग्ज़ाम में सिलेक्शन हो जाता है जहाँ एक में आपको ज्वाइन करते ही सैलरी मिलेगी और वहीं manipal पीओ में आपको वन ईयर का एक pgdbf course करना पड़ेगा एंड then आपको पोस्टिंग मिलेगी, तो उस टाइम पे मैं काफ़ी कंफ्यूज थी कि मैं क्या ज्वाइन करूं। लेकिन मेरे माइंड में बस यही था कि नहीं, अगर मेरे हाथ में पीओ की पोस्ट है तो चाहे मुझे एक साल का pgdbf course करना पड़े, उसमें जैसा आप सबको पता है कि एक फ़ीस होती है जो हमें पे करनी पड़ती है, जो bank हमें बाद में रिफ़ंड कर देता है, लेकिन फिर भी अगर इमीडिएट किसी को जॉब चाहिए तो फिर मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप क्लर्क ज्वाइन कर लें। लेकिन आपको भी पता है कि क्लरिकल टू ऑफिसर बनने में मिनिमम थ्री इयर्स आपको लग जाते हैं और यहाँ पर एक pgdbf भी था और मेरे साथ प्लस पॉइंट ये था कि मैंने सिर्फ ग्रेजुएशन किया था, मैंने कोई पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री नहीं की थी। तो उस टाइम मैंने ये सोचा कि मेरे पास एक पोस्ट ग्रेजुएशन का डिप्लोमा भी हो जाएगा और उसके बाद मुझे bank PO में, एक Public Sector Bank में जॉब भी मिल जाएगी। तो उस टाइम मैं काफ़ी क्लियर थी कि मुझे pgdbf course ही ज्वाइन करना है। और canara bank का रिज़ल्ट भी अवेटेड था, तो after ten days canara bank का रिज़ल्ट भी आ गया और मेरा canara bank में भी सिलेक्शन हो गया। तो अभी मेरे पास दो ऑप्शन थे, canara bank का clerk and then canara bank pgdbf PO। तो मैंने manipal इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया और वो मेरा लाइफ का सबसे बेस्ट डिसीज़न था, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि वहाँ जाके मैंने अब बहुत चीज़ें एक्सप्लोर की है जो मैं अपने आप को पहले नहीं जान पाई थी। मैं हमेशा से इंदौर में रहती थी, मैं किसी और सिटी में नहीं गई थी। एंड then manipal का पीओ ज्वाइन करने के बाद मेरा जो वो एक्सपीरियंस था वो लाइफ का एक one of the best experience रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने बहुत सही डिसीज़न लिया था जिसका मुझे बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं है। हाँ, मैं एक साल लेट ज़रूर हो गई क्योंकि मेरी पोस्टिंग 2018 में manipal में मैंने ज्वाइन किया एंड then after Completion of one year 2019 मैंने public sector bank Canara bank join किया, तो मैं वन ईयर लेट हो गई। लेकिन उसके बाद भी मुझे हमेशा से ये रहा कि मैं किसी ना किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करती रहूँ। मैंने canara bank P G D F join कर लिया था, लेकिन मुझे बस ये था कि मुझे sbi po का एग्ज़ाम क्रैक करना है, तो वहाँ पर भी रह के मैंने sbi po भरा था, लेकिन वहाँ बिल्कुल टाइम नहीं मिलता था प्रिपरेशन करने का और उतनी मुझसे पढ़ाई भी नहीं हो पाई, तो sbi po का प्री भी मेरा नहीं निकला manipal में जाने के बाद। लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती रही। मैंने एक जी आई सी की भी एग्ज़ाम दी, जो इंश्योरेंस का इंश्योरेंस एग्ज़ाम होती है वो दी मैंने। Then मैंने canara bank ज्वाइन करने के बाद ई पी एफ ओ की एग्ज़ाम दी, rbi असिस्टेंट की एग्ज़ाम दी और अभी भी मैं rbi ग्रेड बी की एग्ज़ाम देना चाहती हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको लाइफ में कभी रुकना नहीं चाहिए। जब तक आपके पास चांस है, जब तक आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है, आपकी एज लिमिट है, अगर आपके सामने कोई एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है तो आपको वो चांस कभी मिस नहीं करना चाहिए। नो डाउट bank PO एक डिसेंट जॉब है, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं कि नहीं आपको कुछ और करना है, कुछ इससे भी अच्छा करना है, तो मुझे लगता है कि आपको कभी भी नहीं रुकना चाहिए। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं कर सकती हूँ तो कोई भी कर सकता है, क्योंकि स्टार्टिंग से मेरी लाइफ में हर कुछ, मुझे ऐसा नहीं कि मैंने एक एग्ज़ाम दी और मेरी वो निकल गई। मैंने आपको जैसे बताया कि प्लेसमेंट के टाइम पे मैंने 15 इंटरव्यूज़ दिए, मैं इतना फ्रस्ट्रेट हो जाती थी, लेकिन मैंने कोशिश की, हमेशा कोशिश की। लास्ट इंटरव्यू में तो मैंने इंटरव्यूअर को ये कह दिया था कि आप मुझे अभी बता दीजिए कि मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि ये हमारी कंपनी के रूल्स के अगेंस्ट है, मैं आपको ये नहीं बता सकता। लेकिन उन्होंने मुझसे ये पूछा कि आप ऐसा क्वेश्चन क्यों कर रही हो? तो मैंने उन्हें यही कहा कि सर मैं इससे पहले अराउंड थर्टीन फोर्टीन इंटरव्यूज़ दे चुकी हूँ और उसके बाद भी मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, तो मुझे रीज़न जानना है कि आखिर क्यों मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि मुझे तो आपको देख के नहीं लगता कि आपने अच्छे से इंटरव्यू नहीं दिया है। तो उन्होंने यही कहा कि मैं आपको ज़रूर इंटरव्यू रिज़ल्ट के बाद बताऊंगा कि आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हो रहा है। एंड then finally मेरा उसी कंपनी में सिलेक्शन हुआ। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको कभी भी हार नहीं माननी चाहिए और मुझे ऐसा लगता है कि मैं कभी डिसअपॉइंट नहीं हुई। मेरा एग्ज़ाम जब भी नहीं निकलता था मैं कभी भी सैड नहीं होती थी, मैं कभी रोती नहीं थी। मुझे ऐसा लगता था कि नहीं, अगर ये मेरा एग्ज़ाम नहीं निकला है तो इसमें मेरी ही कोई मिस्टेक है, जो हो सकता है किसी और स्टूडेंट ने ज़्यादा अच्छे से प्रिपरेशन की, उसने ज़्यादा मेहनत की हो और कहीं ना कहीं मैं कुछ मिस कर रही हूँ, इसीलिए मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा है। तो अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो आपको सबसे पहले अपनी वीकनेस जाननी है, अपनी कमज़ोरी पकड़नी है कि कहाँ पर आप कम हो रहे हैं, क्योंकि कोई ना कोई आपका सब्जेक्ट ऐसा होता है जो वीक होता है। तो मुझे ऐसा लगता है आपको अपनी वीकनेस पता होनी चाहिए, आपको उस पर वर्क करना चाहिए और फिर आपका सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकता।
और मैंने अपने काफ़ी फ्रेंड्स देखे हैं जो एक साल, दो साल, तीन साल से मेहनत कर रहे हैं, लेकिन जिसने अपनी मेहनत नहीं छोड़ी, जिसने प्रिपरेशन करना नहीं छोड़ा, उसका सिलेक्शन हुआ है। तो कभी भी आप ये मत सोचिए कि मेरी किस्मत में नहीं होगा इसलिए मेरा नहीं हो रहा है। अगर आप मेहनत करेंगे तो आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। तो ये थी मेरी journey as a bank PO. अगर आपको कोई भी डाउट्स हो, किसी भी banking exam से रिलेटेड कोई भी सजेशन चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपका ज़रूर रिप्लाई करूँगी। और अगर बैंकिंग से रिलेटेड आप कोई और वीडियो चाहते हैं तो अपने व्यूज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। मैं बिल्कुल कोशिश करूँगी कि मैं आपके सारे कमेंट्स का आंसर करूँ और एक नया वीडियो आपके सामने जल्दी लेके आऊँ। और जितने भी लोग बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं उन सभी को मेरी तरफ से all the best. And don't forget to like, subscribe and share my YouTube channel. Thank you so much.